हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज की हमारी इस क्लास में। बच्चों, this is your educator Ujjwala Punj और आज हम लोग लेकर आ गए हैं class 10th economics का एक चैप्टर जिसका नाम है money and credit. और बच्चों की चैप्टर नहीं पढ़ने वाले हम, बल्कि इस चैप्टर से 30 Competency Based Questions को हम लोग अटेम्प्ट करने वाले हैं। तो Competency Based Questions का मतलब बेसिकली क्या है, पहले इस चीज को समझ लेते हैं, फिर चालू करेंगे अपनी क्लास को। बच्चों, it actually means a combination of all the questions. तो इसके अंदर आप लोगों को MCQ questions, long answers, short answers, उसी के साथ साथ assertion reason based questions, you will get a lot of things, a lot of variety in these questions, जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है इस चैप्टर के। साथ ही में मैं कुछ ट्रू एंड फॉल्स, कुछ फिल इन द ब्लैंक्स, ऐसे क्वेश्चंस भी लेकर आई हूँ। सो बहुत मजा आने वाला है। ये चैप्टर वैसे ही काफी इंटरेस्टिंग है और जाहिर सी बात है कि इसके क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने में भी उतना ही मजा हम लोगों को आने वाला है। तो चलिए क्लास को कर लेते हैं चालू। सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग चल लेते हैं बच्चों। फर्स्ट क्वेश्चन है, when does credit push the borrower into a debt trap and explain with the help of an example. तो सबसे पहले मैं कुछ आप लोगों के लिए, अ, शॉर्ट और लॉन्ग आंसर्स लेकर आई हूँ, 3 मार्कर 5 मार्कर क्वेश्चंस बेसिकली। अब बच्चों देखिए, क्रेडिट यहाँ पे पूछा जा रहा है। सबसे पहले क्वेश्चन को समझो कि क्रेडिट यानी कि जब हम लोन लेते हैं तो कभी-कभी वो लोन जो है ना बोरोअर को एक डेट ट्रैप में डाल देता है। कैसे डाल देता है? कोई आप लोन ले रहे हो, पैसा उधार पे ले रहे हो, आप एक डेट ट्रैप में कैसे पड़ सकते हो उसकी वजह से? तो इस चीज को एक्सप्लेन करना है और फिर एग्जाम्पल भी देना है एक। तो एग्जाम्पल बुक से ही देंगे, कोई बाहर से नहीं देने वाले एग्जाम्पल। तो सबसे पहले देखिए, Sometimes credit is very painful as it pushes the borrower into such a situation from where the recovery is very difficult. In this situation, the borrower is not able to repay the loan and many a times caught into a situation of debt trap. तो बच्चों बेसिकली डेट ट्रैप एक ऐसी सिचुएशन होती है जिससे रिकवरी पेनफुल है और कभी-कभी बोरोअर जो है जब क्रेडिट लेता है तो वो डेट ट्रैप में फंस जाता है। जहां पर डेट ट्रैप का बेसिकली क्या मतलब है कि आपने एक जगह से लोन लिया है पर आप उस लोन को रीपे नहीं कर पा रहे हो और रीपे करने के लिए आपने एक दूसरा लोन ले लिया है। तो इस तरीके से जो आपके सर पे क्रेडिट होता है वो इंक्रीज होता रहता है and you fall into a debt trap जिसमें से recovery is very painful. Example यहाँ पर हम देंगे कि एक स्मॉल फार्मर थी स्वप्ना, उन्होंने अपने क्रॉप कल्टिवेशन के लिए लोन लिया था एंड कुछ रीजंस की वजह से उनका क्रॉप फेलियर हो जाता है, फसल खराब हो जाती है, जिसकी वजह से वो एक दूसरा लोन लेती हैं for spraying pesticides, but the production was not enough और इतना ज़्यादा वो फायदा नहीं कर पाती, इतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं कर पा पाती जिससे कि वो लोन अपना रीपे कर दें एंड इस वजह से वो एक डेट ट्रैप में आ जाती हैं। ठीक है, ऑलराइट। तो हाई रिस्क सिचुएशंस में डेट ट्रैप में आना एक बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है 4 advantages of the self help groups for the poor. बच्चों सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के एडवांटेजेस मैंने आपको बता रखी हैं। अ, तो यहाँ पे बेसिकली पहले एक Introduction लिखा है, new idea to organise the rural poor, particularly women, to pool their savings generally.
ग्रुप के अंदर 15 से 20 लोग होते हैं। मेंबर्स जो हैं एक ही पड़ोस को, एक ही नेबरहुड को बिलोंग करते हैं ताकि वो लोग जो हैं रेगुलर बेसिस पे मिल सकें और सेविंग्स अपनी कर सकें। सेविंग पर मेंबर जो है वो 25 से 100 रुपए तक वेरी करती है, सबकी अपनी कैपेसिटी पे डिपेंड करता है। तो ये बेसिकली इन्होंने एक Introduction दे दिया about the self help groups की what are the self help groups in reality. अब हम जरा इसके फायदे बताएंगे, तो ये रहे वो चार फायदे, फटाफट से देख लीजिए बच्चों इनको, हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखा है, मैं आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता रही हूँ। सेल्फ हेल्प ग्रुप के एडवांटेजेस में सबसे पहली एडवांटेज है, अ, कि ये जो ग्रुप है एक तरीके से एलिजिबल है for getting loan from the bank. तो जब अगर ग्रुप रेगुलर अपनी सेविंग्स में रहता है तो फिर रेगुलर अगर आप सेविंग्स कर रहे हो तो फिर आप उसी तरीके से, अ, एक तरीके से एलिजिबल हो जाते हो कि आप बैंक से लोन ले सको। Okay, loan is provided to help them create employment opportunities. They help the women, making them financially self-reliant, provides a platform to discuss and act on a variety of social issues. बच्चों बेसिकली ये एडवांटेजेस नहीं है, बेसिकली एडवांटेज ये है कि आपको बिना कोलैटरल के लोन मिल जाता है। द फर्स्ट एडवांटेज इज कि आपको बिना कोलैटरल, बिना कोई चीज गिरवी रखे लोन मिल जाता है। दूसरी चीज है सेल्फ हेल्प ग्रुप से एक बहुत लो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपसे चार्ज करते हैं। So they charge a very low interest rate, ब्याज बहुत कम लगता है, तो cost to the borrower is low, cost to borrower is low. आपको वो वाले लर्न करना है यार जो मैंने आपको पढ़ाए थे, ठीक है, ये मत देखना, ये यहाँ पर ऐसे ही लिख रखा है, ये मत देखिएगा। लो इंटरेस्ट रेट देखिएगा, उसी के साथ एक तरीके से सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज क्रिएट करता है। लोग जो है उनको अगर अपना छोटा मोटा सा कोई कारोबार चालू करना है तो वो चालू कर सकते हैं, ठीक है। तो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज भी क्रिएट करता है। उसी के साथ साथ बच्चों हम यहाँ पर एक और चीज देख सकते हैं, नो कोलैटरल, आपको जो है कोई कोलैटरल की जरूरत नहीं है, कोलैटरल की नीड नहीं लगती सेल्फ हेल्प ग्रुप में अगर आपको लोन लेना है। साथ ही में platform to discuss a variety of social issues, discuss a variety of social issues. तो अगर किसी के साथ कोई डोमेस्टिक वायलेंस हो रही है या कोई दिक्कत आ रही है जो भी है, तो उन, उन सब चीज़ों को डिस्कस करने के लिए भी एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है। तो बच्चों बेसिकली आप लोगों को इन एडवांटेजेस को लिखना है। साथ ही में अगर आपके मन में कोई और एडवांटेजेस हो तो उनको भी एडअप कर लीजिएगा। मैंने जो आपको चार एडवांटेजेस पढ़ाई थी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की वो लिखिएगा, ठीक है, ये वाली नहीं, ओके। और अगर आप लोगों को पता करना है कि वो एडवांटेजेस कहाँ पे हैं तो वो ढंग से मैंने एकदम पॉइंट वाइज आपको बताई है money and credit का जो हमारा वन शॉट चैनल पे मौजूद है। ऑलराइट, चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question is Which government body supervises the functioning of the formal sector of loans in India? Explain its functions. बच्चों हम सभी को पता है कि जो आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, वही हमारे फॉर्मल सेक्टर को सुपरवाइज करता है इंडिया में, और आरबीआई के फंक्शंस को एक्सप्लेन करना है। तो आरबीआई के क्या फंक्शंस है? सबसे पहला देखो यहाँ पे लिखा है आरबीआई वो गवर्नमेंट बॉडी है जो कि फंक्शनिंग ऑफ फॉर्मल सोर्सेज को सुपरवाइज करती है। फंक्शंस ऑफ आरबीआई क्या है अब हम बताएंगे। देखो सबसे पहला है RBI sees that the banks maintain the minimum cash balance. It monitors that the loan is not just given to the profit making businesses but also to the small borrowers, and it also asks the banks to submit information like how much money they are lending, to whom they are lending and at what rate of interest. तो बच्चों आरबीआई किस तरीके से फॉर्मल सेक्टर को सुपरवाइज करता है, किस तरीके से निगरानी रखता है? सबसे पहले आरबीआई ये चेक करता है कि सारे के सारे बैंक्स, ऐसा तो नहीं है कि अपना सारा पैसा लोन में दिए जा रहे हैं, तो they should maintain the minimum cash balance जो कि है 15% of the deposits that they receive. 15% जो भी उनको डिपॉजिट मिल रहा है वो उन्हें मेंटेन करके रखना ही रखना है। आरबीआई इस पे चेक रखेगा। दूसरी चीज है आरबीआई ये भी देखेगा कि लोन जो है बैंक सिर्फ प्रॉफिट मेकिंग बिजनेसेस और ट्रेडर्स को तो नहीं दे रहे हैं, बल्कि बैंक्स को, बैंक्स के लिए रिक्वायर्ड है कि banks also have to give loans to the small borrowers. Small borrowers को भी लोन देना है। उसी के साथ आरबीआई जो है बैंक से मांग सकता है कि उनको इन्फॉर्मेशन सबमिट करनी है, जैसे कि वो कितना पैसा लोन पे दे रहे हैं, किसको लोन पे दे रहे हैं, कितने ब्याज पे वो लोन पे दे रहे हैं, तो ये सारी चीजें उनको जो है सबमिट करनी पड़ेगी। So these are the things that the RBI does in order to, in order to supervise the formal sources, formal sector in India. Next, mention any 3 points of distinction between the formal sector and the informal sector. बच्चों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Formal sources of credit, source of credit and informal source of credit, इसके बीच में डिवीजन या डिस्टिंक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, स्टार मार्क कर रही हूं, ठीक है। So how do we differentiate between the two? See, formal और इनफॉर्मल सेक्टर लोन्स के बीच में अगर हमें डिस्टिंग्विश करना है या डिफरेंशिएट करना है तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि the banks and cooperatives are called the formal sector credit, whereas the money lenders, friends, etcetera are called the informal sector credit. Formal sector charges less rate of interest, whereas informal sector charges a high rate of interest. It is easy to repay, whereas informal sector is difficult to repay. बच्चों बेसिकली यहाँ पर आप सबसे पहले जो कि डिस्टिंक्शन है, मैंने ये भी बता रखा है आप लोगों को, जब भी आप इस डिस्टिंक्शन को चालू करो ना तो आपको सबसे पहले लिखना है कि फॉर्मल सेक्टर क्रेडिट को सुपरवाइज करता है आरबीआई, ठीक है। There is an organisation, government organisation that supervises the functioning of the formal sector credit in India and that is the Reserve Bank of India. But ऐसी कोई भी organisation informal sector of credit में मौजूद नहीं होती है। तो आपका जो डिस्कशन है या जो डिफरेंशिएशन है वो इसी पॉइंट से स्टार्ट होना चाहिए कि यहाँ पे सुपरविजन के लिए आरबीआई है, यहाँ पे कोई भी नहीं है। अब क्योंकि यहाँ सुपरविजन के लिए आरबीआई है तो आरबीआई तो सुपरवाइज करती है, अभी हमने देखा कैसे कैसे सुपरवाइज करती है।
जिस वजह से फॉर्मल सोर्सेज ऑफ क्रेडिट के अंदर जो इंटरेस्ट रेट है, जो ब्याज चार्ज करा जाता है वो काफी कम होता है, और यहाँ पर जो ब्याज चार्ज करा जाता है वो काफी ज्यादा होता है। ठीक है, यहाँ पे इंटरेस्ट रेट बहुत ज्यादा, यहाँ पे इंटरेस्ट बहुत कम। यहाँ का लोन रीपे करना आसान है, यहाँ का लोन रीपे करना बहुत मुश्किल है क्योंकि cost to the borrower is very high. फिर आप एग्जाम्पल का एक पॉइंट लिख सकते हो कि फॉर्मल सोर्सेज के अंदर हमारे बैंक्स आते हैं, कोऑपरेटिव्स आते हैं, और इनफॉर्मल सोर्सेज ऑफ क्रेडिट के अंदर हमारे money lenders, traders, relatives, friends, कोई भी जहां पे गवर्नमेंट निगरानी नहीं है वो सारे इनफॉर्मल सोर्सेज में आ जाएंगे। ठीक है, सिंपल एज दैट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फिफ्थ क्वेश्चन, चलिए फटाफट से इसको देखते हैं। व्हाट इज मनी? पैसा। हाँ, पैसा क्या है? एंड मॉडर्न मनी करेंसी को एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज की तरह एक्सेप्ट क्यों करा जाता है? बच्चों जो हमारे पेपर नोट्स हैं, कॉइन्स हैं, जिसको हम आज के टाइम पे यूज करते हैं, उसको हम एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज की तरह यूज क्यों करते हैं? तो सबसे पहले तो हम बताएंगे कि मनी एक इंटरमीडिएट है in the exchange process, eliminates the need for the double coincidence of wants. As money acts as an intermediate, it is also called the medium of exchange. Not made of any precious metals, though used as a medium of exchange because the government of the country authorizes the currency. As the law legalizes the use of rupees, so no individual can refuse a payment made in rupees and therefore rupees widely accepted as a medium of exchange. तो बच्चों बेसिकली बोला जा रहा है मनी क्या है? मनी एक, एक इंटरमीडिएट है जिससे कि आप एक्सचेंज प्रोसेस को कैरी आउट कर सकते हो और जिसने डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स की नीड को एलिमिनेट करा है। क्या बोल दिया मैम आपने ये? यार बार्टर सिस्टम चलता था जहां पे एक सामान को दूसरे सामान के बदले एक्सचेंज करा जाता था, वहां पर एक्सचेंज प्रोसेस तभी पॉसिबल हो पाता था, आप कोई चीज तभी खरीद सकते थे अगर दूसरा इंसान आपकी चीज खरीद के आपको अपनी चीज देना चाहता हो तो, है ना। कि मतलब एक मार्कर है, सपोज ये एक मार्कर है और एक ये क्लचर है, तो आप क्लचर लेकर गए, आपने बोला मेरे क्लचर के बदले मार्कर दे दो, और अगर ये इंसान राजी हो जाता है कि ठीक है मेरा मार्कर के बदले तुम मेरे को क्लचर दे दो, तभी जाके वो एक्सचेंज प्रोसेस कामयाब हो पाता था। बट अब मनी आ गया, मनी एक इंटरमीडिएट है, मनी इन दोनों के बीच में एक चीज आ गई कि मैं भाई अगर मेरे को क्लचर लेना है मैं क्लचर के पैसे दे दूंगी, पचास रुपए दे दूंगी, अगर मार्कर लेना है मैं मार्कर के पचास रुपए दे दूंगी, इजीली मैं एक्सचेंज प्रोसेस को कंटिन्यू कर सकती हूँ, है ना, कैरी आउट कर सकती हूँ। तो मनी एक इंटरमीडिएट है एक्सचेंज प्रोसेस में और इसने जो है डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स की जो जरूरत थी उसको हटा दिया है। मनी को जो मॉडर्न फॉर्म ऑफ करेंसी है उसने बच्चों एक तरीके से, अ, वो एक इंटरमीडिएट की तरह एक्ट करती है, वो ना तो किसी प्रेशियस मेटल से बनी है, ना तो वो कोई डेली यूज की आइटम है, बट फिर भी हम लोग इसलिए उसको एक्सेप्ट करते हैं क्योंकि it is authorised by the government of India. Government ने उसको ऑथोराइज करा है, गवर्नमेंट के बिहाफ पे आरबीआई उसको प्रिंट करती है और कोई भी व्यक्ति जो कि भारत में रहता है वो मनी में, रुपी में करी गई जो हमारी करेंसी है उसमें करी गई पेमेंट को रिफ्यूज नहीं कर सकता है। ठीक है, तो that is legally not valid. आप रिफ्यूज नहीं कर सकते, आप ये नहीं बोलोगे इंडिया में रह के कि अरे हम तो सिर्फ डॉलर में पेमेंट लेते हैं, अरे इंडिया में रहते हो यार, रुपी हमारी करेंसी है। ठीक है, तो कोई भी हमारे कानून के हिसाब से रुपी लीगल है एंड कोई भी इंडिविजुअल जो है पेमेंट जो कि रुपी में करी जाएगी उसको रिफ्यूज नहीं कर सकता है। और साथ ही में कोई भी इंडिविजुअल या फिर ऑर्गेनाइजेशन हमारे पैसे को प्रिंट भी नहीं कर सकती, छाप भी नहीं सकती है एक्सेप्ट दी आरबीआई।
ठीक है, and therefore it is accepted, widely accepted as a medium of exchange. Now we move on to the sixth question. What is the sixth question? अब बच्चों हमारे पास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आ गए हैं। Now we'll attempt some MCQs, जिसमें तुम लोगों को बड़ा ही मजा आता है। चलो देखते हैं क्या लिखा है। A potter is making pots, मटके बना रहा है एक पॉटर, पॉटरी कर रहा है। He wants to exchange the pots for wheat. तो वो मटका वीट के, मतलब वो चाहता है कि मेरा मटका ले लो और मुझे जो है गेहूँ दे दो। लकीली वो एक फार्मर से मिलता है, वो एक किसान से मिलता है जिसके पास गेहूँ होता है, और वो फार्मर भी तैयार हो जाता है कि ठीक है आप मेरा गेहूँ ले लीजिए और मेरे को मटका दे दीजिए। Now what is this situation known as? यार एक पॉटर है, पॉटर है और एक फार्मर है, है ना। पॉटर के पास पॉट है, फार्मर के पास वीट है, और ये दोनों तैयार हो गए कि वीट के बदले वो कह रहे मेरे को पॉट दे दो, वो कह रहे पॉट के बदले मेरे को वीट दे दो। तो ये सिचुएशन है एक डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स की situation, where one, where whatever one person is willing to sell the other person is willing to buy, है ना। जो मैं बेचना चाहती हूँ वही दूसरा खरीदना चाहता है, और दो, और, और जो दूसरा बेचना चाहता है वही मैं खरीदना चाहती हूँ। तो ये सिचुएशन है डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स, और ये सिस्टम है barter system. Okay, now next is modern form of money. क्या क्या चीजों को इंक्लूड करता है बच्चों? जो आज का मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी है उसमें कौन कौन सी चीजें इंक्लूडेड है? Currency notes and coins, cowrie shells, cowrie shells होते हैं, शेल्स जो होते हैं ना, cowrie shells and stones, gold and silver coins, grains and cattle. तो मॉडर्न फॉर्म ऑफ मनी तो हमारा करेंसी नोट्स एंड कॉइन्स, जिसको हम आज के टाइम पे यूज करते हैं। एक टाइम पे कॉडीज को यूज करा जाता था बच्चों, जो सी शेल्स होते हैं उनको। Now Raghav has surplus money. Surplus का मतलब है एक्स्ट्रा पैसा है उसके पास। तो वो क्या करता है, अपना बैंक अकाउंट खुलवाता है, उसमें अपने पैसे को डिपॉजिट करवा देता है। When he needs money, he can go to his bank, withdraw from there. This kind of a deposit with the banks are known as. बच्चों राघव के पास सरप्लस पैसा, सपोज राघव कह रहे हैं मेरे पास दस हजार एक्स्ट्रा पड़ा है, तो वो अपना बैंक में अकाउंट खुलवा रहे हैं, दस हजार उन्होंने डिपॉजिट करवा दिए, और जब भी उनको उस पैसे की जरूरत है वो आराम से बैंक में जा सकते हैं और उसको विड्रॉ भी निकलवा भी सकते हैं वापस, क्योंकि उन्हीं का तो पैसा है, किसी और का थोड़ी है। इस चीज को क्या बोला जाता है? These are known as demand deposits, ठीक है, these are known as demand deposits. Next, a person can withdraw money by issuing a cheque. एक इंसान जो है पैसा विड्रॉ कर सकता है चेक इशू करके। चेक होता क्या है? Loan taken by the bank, loan taken by the depositor from the bank, a paper instructing the bank to pay a specific amount, या फिर a paper valid to withdraw money. बच्चों चेक हम लोग इशू करते हैं। चेक क्या होता है? एक पेपर होता है, पेपर होता है ना चेक, जो कि बैंक को ये इंस्ट्रक्शन देता है कि जो भी मैंने अमाउंट उस चेक पे लिखा है ये अमाउंट मेरे अकाउंट से विड्रॉ करके उस इंसान के अकाउंट में भिजवा दो जिसके नाम पर चेक इशू किया गया है। तो पेपर बैंक को इंस्ट्रक्शन देते हुए कि एक स्पेसिफिक अमाउंट जो है उस इंसान के अकाउंट में भिजवा दीजिए जिसके नाम पे चेक को इशू किया गया है। ओके, What is the most important functions of the bank? Bank का सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है? यहाँ दिवाली होली वाले फंक्शन की बात नहीं हो रही। फंक्शन मतलब बैंक क्या परफॉर्म करते हैं। Accept deposits and extend loans, give loans to government, open as many bank accounts as possible, give loans to businesses. बच्चों बैंक का सबसे मेजर फंक्शन है कि लोगों से जिनके पास सरप्लस मनी है उनसे डिपॉजिट्स एक्सेप्ट करना और लोन्स बोरोअर्स को देना। तो एक जगह से डिपॉजिट एक्सेप्ट करो, एक जगह पे बोरोअर को लोन दो। This is the main function. Next question, which among the following is not a feature of the informal source of credit? Informal source of credit की बात हो रही है कि कौन सी चीज इनफॉर्मल सोर्स का फीचर नहीं है। It is supervised by the Reserve Bank of India. Rate of interest is not fixed. Terms of credit are very flexible. Traders, employers, friends, relatives etcetera provide informal credit source. बच्चों एक सेकेंड, पहली बात तो इनफॉर्मल सोर्स की बात हो रही है तो ऑब्वियस सी बात है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट फिक्स नहीं है, लोग जो मन में आए उतना ब्याज चार्ज कर सकते हैं, तो ये तो वैलिड है पॉइंट। फिर लिखा है terms of credit are very flexible. हाँ मतलब आपसे जो है ऐसे नहीं है कि कोलैटरल गिरवी के लिए मांगेंगे, फ्लेक्सिबल होता है, डॉक्यूमेंटेशन वगैरह नहीं चाहिए होती क्योंकि मनमानी चल रही है ना यहाँ पे, तो इतना कुछ तामझाम होता नहीं है। उसी के साथ साथ ट्रेडर्स, एम्प्लॉयर्स, फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, ये सारे लोग ही तो इनफॉर्मल क्रेडिट के सोर्सेज हैं, यहीं से तो आपको इनफॉर्मल क्रेडिट मिलता है। तो कौन सी चीज गलत है इनफॉर्मल सोर्सेज को लेकर? फर्स्ट वाला कि it is supervised by the RBI. बच्चों हम लोगों को क्लियरली ये बात पता होनी चाहिए कि जो इनफॉर्मल सोर्स ऑफ क्रेडिट है उसको सुपरवाइज करने के लिए कोई भी अथॉरिटी नहीं होती है। There is no authority that supervises the functioning of the informal sources of credit. Now we, we move on to the next question. The next question is the 12th question और यहाँ पर है ओके, अब हमारे पास आ गए हैं थोड़े से फिल इन द ब्लैंक्स, तो हम फिल इन द ब्लैंक्स करेंगे, मजा आएगा। चलिए देखिए क्या लिखा है, फटाफट से देखिए। Banks in India these days hold about dash percent of their deposits as cash. बच्चों बैंक्स के पास बहुत से लोग जिनके पास सरप्लस पैसा ही पैसा है, वो सारे लोग जाते हैं बैंक के पास डिपॉजिट कराते हैं वो पैसा, और बैंक्स जो है उस पूरे डिपॉजिट्स का ऐसा नहीं कि सारा डिपॉजिट उठा के लोन में दे देते हैं लोगों को, नहीं, they can not do that. तो at any given day if a depositor comes to withdraw their money, तो banks should also have money with them. तो इसलिए बैंक्स के लिए कंपलसरी रहता है कि जो भी टोटल अमाउंट डिपॉजिट्स का आ रहा है उसमें से एटलीस्ट मिनिमम 15% जो डिपॉजिट्स हैं वो अपने पास रखेंगे ही रखेंगे। ठीक है, why do they keep that? They hold their deposits as cash because at any given day depositors can come to withdraw डिपॉजिटर ने पैसा डिपॉजिट ये थोड़ी है उम्र भर के लिए करा दिया है, कभी वो आके उसको विड्रॉ भी तो करवा सकता है, तो उस टाइम पे बैंक ऐसे कंगाल होके थोड़ी ना बैठ जाएगा, तो उसको कुछ ना कुछ उस डिपॉजिट का हिस्सा अपने पास रखना पड़ेगा कि if at any given day somebody comes and they want to have their money back, so we should have a certain money with us. 15% total deposits का वो अपने पास कैश में रखते हैं, बाकी वो डिपॉजिट्स लोन में एक्सटेंड कर सकते हैं। चलिए थर्टींथ क्वेश्चन है, deposits in the bank accounts withdrawn on demand. बच्चों बैंक में आप अपना पैसा डिपॉजिट कराते हो, फिर आप उसको अपने हिसाब से जब भी आपका मन करे उसको आप विड्रॉ भी करवा सकते हो। इस पर्टिकुलर चीज को क्या बोलते हैं? These are known as demand deposits. तभी तो इनको डिमांड डिपॉजिट बोला जाता है, क्योंकि आप डिपॉजिट करा रहे हो और जब आपका मन करे तो आप उसको विड्रॉ भी करवा सकते हो, क्योंकि आप ही का पैसा आपके पड़ोसी का नहीं है। ठीक है, so these are known as demand deposits. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। Since money acts as an intermediate in the exchange process, it is called. बच्चों इंटरमीडिएट का मतलब है कि बीच में आता है। बीच में आने का मतलब है कि मैं मार्केट जा रही हूँ, अभी क्या है मैं सीधा ऐसे चिप्स का पैकेट, अ, उठाकर ऐसे भाग के घर नहीं आ जाऊँगी। देयर इज एन इंटरमीडिएट, है ना, मेरे और चिप्स के पैकेट के बीच में क्या है, पैसा। मेरे को पैसा निकाल के अपनी जेब से देना पड़ेगा, 10 रुपए 20 रुपए जो भी है वो देना पड़ेगा, फिर ही मैं वो चीज खरीद सकती हूँ। ठीक है, तो इट्स एन इंटरमीडिएट। इंटरमीडिएट का मतलब समझो जो चीज बीच में आती है किसी प्रोसेस के। ठीक है, सो मनी एक इंटरमीडिएट है एक्सचेंज प्रोसेस में। कोई भी आप सर्विस खरीद रहे हो या, अ, गुड खरीद रहे हो, whatever that you are doing, any exchange process, goods का एक्सचेंज, सर्विस का एक्सचेंज, उस चीज में मनी एक इंटरमीडिएट की तरह काम करता है। Therefore it is known as a medium of exchange, जिसके थ्रू आप एक्सचेंज पॉसिबल कर पा रहे हो। तो मनी एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज है। ऑल राइट, ठीक है, चलो नेक्स्ट फिफ्टींथ क्वेश्चन है, major portion of the deposits is used by the banks for. Banks के पास एक बहुत मेजर पोर्शन है डिपॉजिट्स का। बैंक्स क्या करते हैं उन डिपॉजिट्स का? देखो कुछ तो अपने पास कैश में रखते हैं कि किसी दिन कोई डिपॉजिटर वापस लेने आ जाए अपना पैसा तो चलो रख लेते हैं, बट जो मेजर पोर्शन है ना डिपॉजिट्स का, bank would they that is used by the banks for extending loans. ठीक है, मेजर पोर्शन वो लोन्स एक्सटेंड करने में यूज करेंगे, क्योंकि यार लोन से ही तो उनको कमाई होती है। लोन्स उनका बेसिक मेन जरिया है पैसा कमाने का, क्योंकि लोन्स पे वो एक ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज करते हैं, डिपॉजिटर को वो कम रेट ऑफ इंटरेस्ट देते हैं। जो दोनों के बीच का डिफरेंस है that is their main source of income, right? So they use the major portion of the deposits to extend loans. चलो नेक्स्ट, ट्रू एंड फॉल्स, बहुत सिंपल। चलो भाई ट्रू एंड फॉल्स को भी अटेम्प्ट करेंगे। देखिए क्या है, The main source of income for the banks is interest on deposit. हाँ हाँ नहीं भाई, डिपॉजिट्स पे इंटरेस्ट मेन सोर्स कभी भी नहीं है, तो दिस इज डेफिनेटली फॉल्स। बच्चों आप लोगों को याद रखना है, main source of income bank का क्या होता है? Interest paid, sorry, interest received from the borrowers minus the interest paid to the depositor. ठीक है, देखो क्या होता है जब मैं मेन सोर्स ऑफ इनकम की बात करती हूँ ना, कंफ्यूज मत होना इस चीज में। मेन सोर्स ऑफ इनकम क्या होता है बैंक का? Interest charged from the borrowers minus the interest paid to the depositor. तो जो इंटरेस्ट बोरोअर से चार्ज करा जा रहा है वो ज्यादा है, ठीक है, उसमें से हम लोग जितना डिपॉजिटर को पे कर रहे हैं वो सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो वो जो पैसा बचा वो बैंक का मेन सोर्स ऑफ इनकम होता है। नेक्स्ट है, in a SHG, in a self help group, most of the decisions regarding the savings and loan activities are taken by the government. बच्चों याद रखिएगा कि सेल्फ हेल्प ग्रुप में सरकार कोई भी निर्णय नहीं लेती, तो पहली बात तो ये फॉल्स है। किसके द्वारा निर्णय लिया जाता है हर चीज के रिगार्डिंग? मेंबर्स द्वारा। जो एसएचजी के मेंबर्स होते हैं वही सारे मेजर डिसीजंस लेते हैं which are regarding the savings and the loan activities. So it is taken by the members of the self help group. Now next is a debt trap means overspending till no money is left. यहाँ बोला जा रहा है ये जो कर्जे का चंगुल है, डेट ट्रैप है, इसका ये मतलब होता है कि हम तब तक पैसा खर्चे जा रहे हैं, लुटाए जा रहे हैं, जब तक हमारे पास कोई पैसा नहीं बचा। तो यार कितना गलत लिखा है इन्होंने, नहीं, this is also false. Debt trap का ये मतलब होता है बच्चों, जब आप एक लोन लेते हो बट एक काफी रिस्की सिचुएशन होती है, आप उस लोन के पैसे से कुछ कमा नहीं पाते, कुछ प्रॉफिट नहीं अर्न कर पाते, and that is why you are having a difficulty in repaying the loan. और लोन को आप रीपे नहीं कर पा रहे तो इस वजह से आपने एक नया लोन ले लिया, फिर उस लोन को रीपे करने के लिए एक नया लोन, तो इस तरीके से कर्जा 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 जो आपके सर पे है, एक जगह से दूसरी जगह से तीसरी जगह से लोन ले लेकर कर्जा बढ़ता गया, जिसके बाद रिकवरी इज वेरी पेनफुल। ठीक है, तो that situation is known as a debt trap. Now ये तो बिल्कुल गलत लिखा है, चलो next. The collateral demand that lenders make, uh, make loans against our vehicle and building of the borrower. है? The collateral demand that the lenders make against the loans are vehicles and buildings of the borrower. ये ना against loans थोड़ा अलग लिखा है, against the loans.
हाँ, तो बेसिकली बात क्या है यहाँ पे, कोलैटरल यानी कि गिरवी रखने की बात हो रही है। और क्या चीज़ को गिरवी रखने की बात हो रही है, जो लेंडर्स होते हैं बच्चों, जो एक तरीके से हुआ लेंडिंग द मनी, जो पैसा आपको जो है उधार पे दे रहे हैं जो भी है, तो लेंडर्स जो है जब एक तरीके से आपको, अ, लोन देते हैं तो they are obviously making a demand, है ना, कोलैटरल मांग रहे हैं वो आपसे। अब ये कोलैटरल क्या होता है, गिरवी रखनी है आपको। मैं सपोज 5 लाख का लोन ले रही हूँ, ठीक है, मैं बोरोअर हूँ और, अ, किसी इंसान से जिससे मैं लोन ले रही हूँ वो लेंडर है। वो ऑब्वियस सी बात है कि वो लेंडर मेरे से डिमांड करेगा कि मैं कोई ना कोई चीज़ जो कि इक्विवेलेंट है उस 5-6 लाख के, मैं उसके पास लोन रख, अ, सॉरी, मैं उसके पास कोलैटरल रखवाऊँ, गिरवी रखवाऊँ। अब वो चीज़ कोई भी हो सकती है जो मेरे पास एसेट है, वो मेरा व्हीकल हो सकता है, वो मेरी प्रॉपर्टी के कागज हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। सो ऑब्वियसली कोलैटरल डिमांड जो होती है लेंडर की होती है, अ, जब वो लोन देता है कि वो कुछ भी बोरोअर का व्हीकल या बिल्डिंग अपने पास रखवा ले, तो हाँ बिल्कुल सही, एसेट, व्हीकल बिल्डिंग की जगह हम बोलेंगे asset that the borrower owns. थोड़ा कंफ्यूजिंग लिखा है बट समझो, हाँ तो ये ट्रू हो जाएगा एक हद तक, हाँ मतलब कोई एसेट तो रखवाना ही पड़ता है। Grameen Bank is the success story that met the credit needs of the poor at reasonable rates in Bangladesh. वह जो ग्रामीण बैंक बांग्लादेश की बात हो रही है, और ऑब्वियसली ये एक सक्सेस स्टोरी है, so there is, this is definitely true. ठीक है, तो यहाँ पे हमारे ट्रू एंड फॉल्स क्वेश्चंस होते हैं complete. Let's move on. Now we come to the assertion and reason. All right, चलो assertion and reason questions को भी देख लेते हैं। सबसे पहले assertion क्या है बच्चों, कि banks keep only a small proportion of the deposits as cash with themselves. हाँ यार ये बिल्कुल ट्रू है, बहुत छोटा ही प्रोपोर्शन रखते हैं, 15% ही रखते हैं। और यहाँ पे वही लिखा है they hold about 15% of the deposits as cash. True है, ए और आर दोनों ट्रू है and R is also the correct explanation of A. तो यहाँ बिल्कुल बताया जा रहा है कि हाँ यार 15% रखते हैं और वही चीज उसकी एक्सप्लेनेशन है कि एक स्मॉल प्रोपोर्शन रखते हैं। तो A and R are true and R is the correct explanation of A. Next, banks charge a higher interest rate on loans than what they offer on deposits. Banks जो है बच्चों ज्यादा ब्याज चार्ज करते हैं लोन पे और डिपॉजिटर के को जो इंटरेस्ट देते हैं वो कम देते हैं। तो ये भी बिल्कुल सही बात है, ये भी ट्रू है। गलत क्या है इसमें? लोन पे ज्यादा इंटरेस्ट, अ, चार्ज करते हैं और डिपॉजिटर को कम इंटरेस्ट देते हैं। The difference between what is charged from the borrowers and what is paid to the depositors is their main source of income. ये भी बिल्कुल ट्रू है। तो बच्चों यहाँ पर भी वही बात है कि A and R both are true and R is the correct explanation of A. तो क्योंकि बैंक को पैसा कमाना होता है तभी तो बैंक ज्यादा इंटरेस्ट रेट लोन पे चार्ज करते हैं और डिपॉजिटर को कम देते हैं। बेसिकली वो अपना पैसा ही तो कमाना चाहते हैं, that is the reason behind it. Now next, Credit would be useful और not depends on the risk involve in a situation. बात बिल्कुल सही है बच्चों, जितनी ज्यादा रिस्की सिचुएशन है उस पर यह निर्भर करता है कि Credit यूजफुल होगा या नहीं होगा। ठीक है, तो दिस इज आल्सो ट्रू। ज्यादा रिस्क इन्वॉल्व है तो हो सकता है नुकसान भी पड़ जाए लोन लेने से, कभी-कभी होता है कि रिस्क कम है तो फायदा हो जाए। The chance of benefiting from the credit is highest in the agricultural sector. है भाई, एग्रीकल्चरल सेक्टर में तो सबसे ज्यादा रिस्क रहता है, वहां तो बल्कि यहाँ लिखा है चांस, चांस कि आपको फायदा होगा लोन लेने से वो सबसे ज्यादा एग्रीकल्चरल सेक्टर में होता है, बल्कि इसका उल्टा है, नुकसान सबसे ज्यादा एग्रीकल्चरल सेक्टर में हो सकता है Credit लेने से, क्योंकि इट्स वेरी रिस्की। तो यहां पर हम लिखेंगे A is true but R is false. ठीक है, चलो next, next question is assertion दी गई है, कोलैटरल एक एसेट है that the borrower owns such as a land, building, vehicle, livestock deposits with the banks, uses this as a guarantee to a lender until the loan is repaid. तो बिल्कुल सही है बच्चों, एक गारंटी की तरह आप कोलैटरल लेंडर को तब तक देकर रखते हो जब तक आप अपना पैसा पूरा चुकता नहीं कर देते, तो दिस इज ट्रू। उसके आगे है collateral is given as the lender can sell the collateral to recover the loan amount if the borrower fails to repay the loan. बोला जा रहा है कोलैटरल दिया जाता है ताकि लेंडर जो है वो कोलैटरल को बेच सके। हाँ बिल्कुल सही लिखा है बच्चों, लोन अमाउंट अगर रीपे नहीं किया जाता है बोरोअर द्वारा तो यार क्या होता है, क्यों दिया जा रहा है, जैसे मैं आपको बहुत सिंपली एक्सप्लेन करती हूँ। सपोज मैं 5 लाख का लोन लेती हूँ, ठीक है, I am the borrower, the other person is a lender, ठीक है, तो वो मेरे को लोन दे रहे हैं 5 लाख का, मैंने उनके पास ना अपनी गाड़ी, गाड़ी के कागज, चाबी वगैरह सब रखवा दी कि ये कोलैटरल की तरह, गिरवी की तरह रख लो कि कल को अगर मैं आपको 5 लाख रुपए लोन नहीं रीपे कर पाती तो आप क्या करो, आप जो मेरी गिरवी रखी हुई चीज है इसको बेच कर अपना पैसा तो रिकवर कर सको कि कल को मैं नहीं दे पा रही पैसा तो। तो कोलैटरल इसलिए दिया जाता है ताकि लेंडर बाद में उस कोलैटरल को बेच सके अगर लोन अमाउंट रीपे नहीं हो पाता है तो। तो दिस इज ऑल्सो ट्रू। तो यहाँ पे बच्चों ये इसका एक्सप्लेनेशन भी है और, अ, दोनों ही स्टेटमेंट सही है। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, both A and R are true and R is the correct explanation of A. Next, the Reserve Bank of India supervises the functioning of the formal sources of loan. बिल्कुल सही है, इसमें तो कोई सेकंड गेसेस है ही नहीं। यस डेफिनेटली आरबीआई ही सुपरवाइज करता है हमारे फॉर्मल सोर्सेज ऑफ Credit को। फिर RBI sees that the banks give loans not just to profit making businesses and traders but also to the small cultivators, small scale industries and to small borrowers etcetera. बिल्कुल सही बच्चों, आरबीआई ये भी देखता है कि बैंक्स जो हैं वो सिर्फ प्रॉफिट मेकिंग बिजनेसेस और इंडस्ट्रीज को ही लोन ना दें, बल्कि स्मॉल बोरोवर्स, स्मॉल कल्टिवेटर्स, इन सबको भी लोन देना चाहिए। तो both A and R are true and R is the correct explanation of A. ठीक है, दोनों ट्रू है और आर जो है ए का करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, याद रखिएगा इस चीज को। चलो नेक्स्ट, ऑल राइट, ओके, अभी हम कुछ शॉर्ट, बिल्कुल वेरी वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस पे आ गए हैं। देखिए, how do the deposits with the banks become their source of income? Very very important and a very very crucial question. क्या बैंक के पास जब लोग पैसा डिपॉजिट कर रहे हैं तो वो डिपॉजिट बैंक का मेन सोर्स ऑफ इनकम कैसे बन गया है? उस डिपॉजिट से बैंक को कैसे कमाई हो रही है? तो देखो, बहुत से बोरोवर्स गए, उन्होंने बैंक के पास पैसा जमा कराया। डिपॉजिट्स जब बैंक के पास रहते हैं तो बैंक उसी डिपॉजिट्स का इस्तेमाल करते हैं टू एक्सटेंड लोन्स, है ना, और बोरोअर से फिर उस लोन पे ले लेते हैं एक high rate of interest, charge करते हैं एक हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट और लेस रेट ऑफ इंटरेस्ट देते हैं डिपॉजिटर्स को, और इसी डिफरेंस से बैंक को कमाई होती है। This is their main source of income. तो बच्चों, when people deposit their money with the banks, उससे बैंक को कमाई नहीं हो रही, ठीक है। तो बैंक उस पैसे को डिपॉजिट हो गया वो पैसा, अब बैंक उसी पैसे से लोन एक्सटेंड करते हैं। लोन एक्सटेंड करेंगे, लोन जिसको दिया है उससे लेंगे एक ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट, डिपॉजिटर के पैसे पे उसको देंगे कम रेट ऑफ इंटरेस्ट, और इसी के बीच का जो डिफरेंस होगा वो होगा बैंक का main source of income. Basically main source of income he explain करना है। Next, why can one not refuse a payment made in rupees in India? कोई भी भारतवासी भारत में रहकर रुपीस जो कि हमारी इंडिया की करेंसी है उसमें करी गई पेमेंट को मना क्यों नहीं कर सकता है? ऑब्वियसली नहीं कर सकता है। तो one can not refuse a payment made in rupees in India because it is authorised by the government of the country. इसको हमारी देश की सरकार ने ऑथराइज करा है, दैट इज वाई हम इसको रिफ्यूज नहीं कर सकते हैं। Next question is the twenty eighth question. बच्चों ध्यान से पढ़िए, व्हाट इज अ चेक? अब ये बड़े छोटे छोटे से क्वेश्चन है, याद रखने हैं, लेकिन ये डेफिनेशंस। चेक क्या होता है? चेक एक पेपर है that instructs the bank to pay a specific amount from the holder's account to the person in whose name the check has been issued. तो बच्चों सपोज ये मेरे एक बैंक का चेक है, ठीक है, मैं क्या कर रही हूँ यहाँ पर, सपोज uh, कोई नाम लिख रही हूँ, ठीक है, टू पे नाम लिख रही हूँ किसी का ए बी सी डी, ठीक है, और यहाँ पे मैं अमाउंट लिख रही हूँ, सपोज मैं लिख रही हूँ टेन थाउजेंड ओनली, यहाँ पे मैं नंबर्स में वही अमाउंट लिख रही हूँ और यहाँ पर मैं अपना सिग्नेचर कर रही हूँ। तो बेसिकली जब मैं ये पेपर अपने बैंक में दूंगी तो बैंक क्या करेगा, बैंक को मैं एक इंस्ट्रक्शन दे रही हूँ कि ये जो अमाउंट मैंने लिखा है ना इस चेक पे, आप इसको मेरे अकाउंट से विड्रॉ करके उस इंसान के अकाउंट में डलवा दीजिए जिसके नाम पे मैंने आपको चेक इशू करके दिया है। बेसिकली चेक यही होता है। नेक्स्ट, कोलैटरल क्या होता है बच्चों? इसकी डेफिनेशन लर्न करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि व्हाट इज कोलैटरल। और collateral is an asset that the borrower owns, ठीक है, जो बोरोअर के पास है कोई भी एसेट, कोई भी वैल्यू एडेड चीज, and given to the lender as a guarantee till the time the loan is repaid. Borrower का एसेट है जो बोरोअर ओन करता है, ये एसेट एक गारंटी की तरह लेंडर को दिया जाता है till the time the loan is being repaid. अगर बोरोअर लोन रीपे नहीं कर पाएगा तो लेंडर के पास ये राइट है कि वो उस कोलैटरल को बेचकर अपना पैसा वसूल सकता है।
बात सभी को पता है। लास्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं, डिफाइन Credit। Credit को डिफाइन कीजिए, व्हाट इज Credit? Credit का मतलब है लोन। लोन का क्या मतलब है बच्चों? Credit इज एन एग्रीमेंट, एक एग्रीमेंट है between the lender and the borrower. Loan किसके बीच में होगा? एक लेंडर और बोरोअर के बीच में होगा, जिसमें the borrower promises to pay the lender in the future. तो बोरोअर चाहे आपसे कोई सामान ले रहा है, चाहे कोई सर्विस ले रहा है, चाहे पैसा ले रहा है, वो एक तरीके से आपको ये वादा करके वो चीज ले रहा है कि मैं फ्यूचर में आपको अभी promise, promise of returning it back in the future, ठीक है, promise of repaying it, returning it back. तो that is what credit is. It is agreement between the lender and the borrower where the borrower is actually obtaining, uh, like getting a good or a service or money from the lender and then with the promise of repaying it in the future, ठीक है, तो वो होता है Credit. और इसी के साथ बच्चों हमारे जो Top 30 क्वेश्चंस है, Competency Based Questions, काफी सिंपल, काफी इजी क्वेश्चंस इस चैप्टर के वो हमने कर लिए हैं कवर। बेसिकली बच्चों इस चैप्टर में यही सब है, बहुत ही आसान चीजें हैं और भी बहुत सारे क्वेश्चंस लाते रहेंगे हर चैप्टर के अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस। इतने क्वेश्चंस करा दूंगी कि तुम लोगों को एग्जाम में ऐसे लगेगा कि अरे मैम ने ही पेपर बनाया है, मैम ने ही जो क्वेश्चंस कराए थे ना वही पेपर में आए हैं, ठीक है। तो कोई क्वेश्चन नहीं छोड़ेंगे, सब कर डालेंगे, इतनी प्रैक्टिस कर डालेंगे कि पेपर हमसे डर के भाग जाएगा। तो इन्हीं सेशंस को लाइक करते रहिए बच्चों। हमारे चैनल को अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं करा है तो करते रहिए, अपने दोस्तों को भी रेकमेंड कीजिए, सारे 10th के बच्चों को लेकर इधर ही आ जाओ, ठीक है। और I will see you guys in the next class. Take care, bye bye guys.